हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं अपने trader bar stock market YouTube channel में। जो लोग नए फर्स्ट बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो ये सब्सक्राइब का बटन है और ऑल का घंटा जरूर बजा लीजिएगा, जिससे क्या है कि आपको हर वीडियो जल्द से जल्द आपको मिल जाए। आप नीचे कई ढेर सारी वीडियो हैं जिसको आप देख के ETF में, इंडेक्स में आप अच्छा अपना नॉलेज बना सकते हैं कि इंडेक्स में एफआईएस की कितनी पोजीशन है, आप इसमें मैंने बताया है, इसमें भी देख सकते हैं। दीपावली तक ETF को मैं कैसे होल्ड करके रखूं तो आप इसमें देख सकते हैं। आप मतलब कई ढेर सारी वीडियो हैं, तो आप प्लीज़ जाके विजिट कर लीजिए, ठीक है, और अपने एजुकेशन को भी थोड़ा सा बिल्ड कर लीजिए। चलिए, आज मैं, आज का जो टॉपिक है वो अपने आप में ही एक मतलब बहुत ज़्यादा विशाल टॉपिक है। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आज यहाँ बारिश भी स्टार्ट हो गया है, तो जो दोस्त हमारे गर्मी में झुलस रहे हैं उनको एक उम्मीद देता हूँ कि आज दिन दो मई है, सोमवार है, और मैं सुबह में ही वीडियो बना देता हूँ। सोचता हूँ कि चलो दोपहर तक तो अपलोड हो जाएगा क्योंकि ऑफिस भी जानी है। तो आज जो मौसम है ना बहुत अच्छा हो गया है, तो आशा करते हैं कि इस मौसम के साथ हमारा मार्केट का भी मौसम और बुल रन स्टार्ट हो। चलिए दोस्तों, आज के टॉपिक पे चलते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम अपने दाएं बाएं बात अब ना करते हुए डायरेक्ट पॉइंट पे आ गए हैं, तो आप देख सकते हैं कि हम अपने एक्सेल सीट पे आ गए हैं, ठीक है, जिसमें मतलब हम कैसे कैलकुलेट किए हैं, क्या किए हैं, वो हम मैं कोशिश करूंगा कि आपको बता पाऊँ। आज का जो टॉपिक है ना, निफ्टी कितना ऊपर जाएगा कितना नीचे जाएगा, ये बताना बहुत मुश्किल है। लेकिन NSE, मैं नहीं कुछ बताऊंगा, जो NSE का साइट है उससे आपको मैं प्रूफ करूंगा, दिखाऊंगा कि निफ्टी इतना जाने का इसका अनुमान कौन रखता है, NSE रखता है। बार यूट्यूब चैनल नहीं रखता है, ये अनुमान NSE रखता है, मैं नहीं रखता हूँ, ठीक है। तो आज हम NSE के बारे में, क्योंकि NSE ही है जो सब चलाता है, जो सब करता है, जिससे हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। ये स्ट्रेटजी ऑप्शन में भी लागू होता है, लेकिन हम तो ऑप्शन करते नहीं हैं, हम तो, हम लोग ETF वाले हैं, तो ETF में ये स्ट्रेटजी कैसे मतलब लागू होगा, डे के हिसाब से, वीक के हिसाब से, मंथ के हिसाब से और ईयर बेसिस पे, ये दोनों हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें मैंने, और शायद आप लोग अभी तक देखे भी होंगे, ऐसा नहीं है कि जो मैं किया वो वही अच्छा है, जो बाकी लोग किए वो सब खराब है, ऐसा जो कहता है ना वो वैसा तो हम है नहीं। आप लोग देखे होंगे अच्छे अच्छे वीडियो, अच्छे अच्छे सर लोगों का वीडियो देखे होंगे, लेकिन शायद कोई मैं भी, मैं भी देखता हूँ ना तो, लेकिन हिंदी में कोई लिख के नहीं समझाया होगा। हाँ, हिंदी में बोला होगा, हिंदी में लिख के नहीं समझाया होगा। तो मैं बोला कि क्यों ना हम हिंदी वासी हैं तो बिल्कुल हिंदी में लिखेंगे, क्योंकि इसको समझने में ना आसान होता है, ठीक है ना। क्योंकि हम लोग बचपन से पढ़ते हैं जोड़ घटाओ भागा, अब अचानक से वो डिवाइडेड मल्टीप्लाई ये सब थोड़ा कंफ्यूज होने वाली बात है, लेकिन सबका मतलब वही है। जिस तरह भाषा जो होता है उसका मतलब होता है कि ज्ञान का आदान प्रदान करना। ऐसा नहीं है कि जो इंग्लिश बोल रहा है वो सब कुछ जानता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। मेन होता है कि हम अपना विचार आपको कितना ज़्यादा बता पाएँ, चाहे हम हिंदी में बताएं, चाहे भोजपुरी में बताएं, चाहे मराठी में बताएं, किसी भी चीज़ में मैं अपना विचार आपको कितना बता पाता हूँ, ये इंपॉर्टेंट है। चलिए, ये आप देख सकते हैं कि ये nifty का मैंने फ्राइडे वाला क्लोजिंग ले लिया, क्योंकि आज मंडे है तो मॉर्निंग मॉर्निंग बना रहा हूँ, सात, साढ़े सात, आठ बजने वाला है, तो देख सकते हैं। तो ये देखिए सत्रह हज़ार एक सौ दो इसका क्लोजिंग था, ठीक है। और उस समय India vix, India vix क्या है, तो India vix वॉलेटिलिटी को डिपेंड करता है, मतलब उसको आधारित है, है ना, उसको वॉलेटिलिटी को India vix के द्वारा समझा जाता है। ये कौन कहता है, NSE कहता है। बहुत अच्छी बात है। तो इस आधार पे मैंने ये देखिए आपके सामने निकाला है, ठीक है। एक साल में ज़्यादा से ज़्यादा nifty कितना जाएगा और कितना कम जाएगा, महीना में कितना जाएगा, हफ्ता में कितना जाएगा। अब देखिए आधा फॉर्म मिल नहीं रहा था तो हम पूरे लगा दिए, ऐसे बगल में वीक लिख दिए, और एक दिन में कितना जाएगा और कितना कम जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार फिर मैंने नेट nifty 20 का भी मैंने निकाला है। तो ये सब कहानी है, शुरू करते हैं, ठीक है। इससे पहले हम शुरू करते हैं तो कोई दो चार चीज़ आपको थोड़ा सा बता देते हैं, तब इसको आप तुरंत समझ जाइएगा, जैसे बचवा सब नहीं समझते हैं उस तरह आप समझ जाइएगा। इसका हम यूज़ कब करेंगे, इसका जो जैसे कोई ऑप्शन करते होंगे या फिर हम nifty हम ETF में करते हैं, तो ETF में इंट्राडे भी करने का मन करता होगा, ठीक है। तो भाई हम इंट्राडे में कहाँ सेल करें, आता है ना क्वेश्चन कि हम कहाँ सेल करें कि दो पैसा बचा लें और कहाँ बाई करें कि दो पैसा में निकल जाए, जो क्लियर बाई। तो ये चीज़ इसमें आपको क्लियर होगा। और आप देखते भी होंगे न्यूज़ में कि आज का डेट, सॉरी आज का डाटा ये निकल के सामने आया है कि nifty का इतना तक जाएगा, इससे नीचे नहीं जाएगा, बाकी तो जाने का कहीं भी जा सकता है। तो ये न्यूज़ में भी आप देखते होंगे कि बताते होंगे अनिल साहब, अनिल सिंघवी जी, ठीक है, क्योंकि वो भी बहुत बड़े मतलब वो हैं, न्यूज करता है, तो कोई बात नहीं। तो ये चीज़ है वो कैसे निकालते हैं, चाहे कोई कैसे समझता है, चाहे जो अच्छे ऑप्शन वाले होते हैं, चाहे अच्छे जो पैसा कमाने वाले ETF वाले होते हैं, वो कैसे करते हैं, वो चीज़ मैं आपको इसमें बताने जा रहा हूँ, ठीक है। अब आप देखिए एक साल में nifty कितना जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। तो जिसका हम यहाँ पर ही उदाहरण आपको दे रहे हैं, ठीक है। तो ये आपके सामने है, ये देखिए अभी nifty कितना है तो इतना है सत्रह हज़ार, और India vix कितना है इतना है। अब ये हम डाटा कहाँ से लाएं, आप ये भी पूछोगे, सही बात है। तो ये डाटा हम NSE के साइट से लाए हैं, जो कि हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए हम आ गए NSE का ओल्ड वाला पेज है, ठीक है। तो यहाँ आके हम कहाँ क्लिक करेंगे, हम करेंगे होम पे क्लिक करेंगे और इंडेक्स में जाएंगे, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर हम क्लिक करके इंडेक्स में जाएंगे, है ना। थोड़ा सा नेटवर्क है क्योंकि बारिश ज़्यादा हो रहा है। ये जो है हम इंडेक्स में जाएंगे, हो गया। ये लाइव मार्केट जो है ना, ये इसमें दिखा रहा मेन उद्देश्य हमारा इंडेक्स में जाना है। जो ये इंडेक्स है ना, ये देखिए यहाँ पर ही इसको हम क्लिक करेंगे लाइव मार्केट में जाके, वो गलती से उधर होम हो गया। तो ये देखिए इसमें हम, अरे यार गलत दबा दिए, चलो कोई नहीं। जो चीज़ आप चाहिएगा ना वो चीज़ जल्दी नहीं देगा, जो चीज़ नहीं चाहिएगा ना उसमें फटाक से खोल के दे देगा। ये है हमारा सिस्टम, ये इंडेक्स। तो इंडेक्स में हम चले गए, तो इंडेक्स में आप देखिएगा कि इसमें सारे इंडेक्स इसमें आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। तो इसमें आप ये देखिए सबसे जो हेवी है यही है Nifty 50। ये देखिए सत्रह हज़ार एक सौ दो रुपये आपको दिख रहा है।
उसी में हम ये India Vix, India Vix mainly जो है ना ये Nifty50 पे ही होता है, है ना। इसको आप सब चीज़ मैंने STOCK STOCK में मत लगाने लगिएगा, नहीं तो गड़बड़ा जाइएगा, है ना। तो ये आप देख सकते हैं कि ये India vix आपको मैंने दिखा दिया, हम कहाँ से लेते हैं, तो हम यहाँ से लेते हैं। तो अब आपको क्लियर हो गया कि ये हमने डाटा कहाँ से लिया है, ठीक है। अब हम आते हैं कि इसका जो है हम एक साल में हाई और लो कैसे पता करें एक साल में, ठीक है। तो ये देखिए मैं क्लिक कर दिया तो ये आपके सामने एक फार्मूला हो गया है। फार्मूला क्या कुछ नहीं है, वो मैं आपको बता देता हूँ कि कितना हाई निफ्टी जाएगा। तो मान लीजिए हम इसको फार्मूला हटा के और हम इसको अपना क्लिपबोर्ड में चलते हैं। तो जैसे क्लिपबोर्ड में आप जाइएगा ना, तो ये देखिए, तो निफ्टी का जो अमाउंट, मतलब निफ्टी का जो रेट है, ठीक है, हम थोड़ा शॉर्टकट में लिखते हैं जिससे आप लोगों को समझने में, क्योंकि टॉपिक थोड़ी लंबी है तो समझना पड़ेगा आपको। ये है निफ्टी का रेट जो है करंट रेट, ठीक है, प्लस फिर लिख दीजिए निफ्टी का रेट, ठीक है, इंटू गुना क्या लिखिएगा, India vix जो है, ये देखिए आपको दिया हुआ होगा, ये देखिए India vix है ना उन्नीस पॉइंट फोर टू, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ लिख दीजिए, India vix जो भी है, विक्स है, विक्स और परसेंटेज दे दीजिएगा और कोष्टवा बंद करके इसका सॉल्व करिएगा तो आपको वो अमाउंट आ जाएगा, ठीक है। ये निफ्टी का रेट हो गया, ये प्लस का सिंबल हो गया, फिर निफ्टी रेट, फिर गुना, फिर विक्स परसेंटेज आ जाएगा आपका क्या, मैक्सिमम एक साल में कितना जाएगा। उसी प्रकार ये मैक्सिमम का हो गया, और मिनिमम निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, ये लीजिए मिनिमम निकालना है ना तो आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ माइनस कर देना है, ठीक है। क्या करना है, यहाँ माइनस का चांस कर देना है, तो एक साल में कम से कम कितना जाएगा वो आपको यहाँ निकल के आ जाएगा, ठीक है। देखिए हमने यहाँ निकाल रखा है, ये देखिए हमने उसी हिसाब से इसको निकाल रखा है और कम से कम कितना जाएगा वो भी हम निकाल रखे हैं। तो ये देखिए इसका फार्मूला भी देखिए, कम से कम में आपको शायद दिख रहा होगा छोटा में, ये यहाँ पर ही है, ये आप देखिए बी टू में है, मतलब बी का टू है तो माइनस एक्सएल में है, तो मतलब मेन उद्देश्य वही है कि निफ्टी का जो रेट है माइनस फिर कोस्ट के अंदर निफ्टी का rate into India Vix percentage, बस ऐसे निकलिएगा तो इस साल का निकल जाएगा। चलिए ये तो आपको समझ में आ गया कि साल का कैसे निकालते हैं। अब जब बात आती है कि सर जी महीना का कैसे निकलेगा, हफ्ता का कैसे निकलेगा और एक दिन का कैसे निकलेगा, ठीक है, जब ये बात आती है तब आती है सोचने वाली बात। कहा है भैया तो क्या बोला जाए, जब इतना नीचे तक मैं थोड़ा शुरू में बहुत हल्का लगता है, दो दूनी चारे लगता है, जब हम उसका अंदर घुसने लगेंगे ना तो फिर होलो स्क्वायर आने लगेगा, अंडरो स्क्वायर आने लगेगा, रूटो आने लगेगा, पगला देता है। लेकिन बहुत ज़रूरी है कि कोई भी कैलकुलेशन जो है ना किसी ना किसी बेस पे होता है। तो ये बेस है क्या कि निफ्टी का मूवमेंट का बेस है। ये कौन कहता है, ये NSE कहती है, ये हम नहीं कहते हैं, हम आपको खाली बता रहे हैं कि ये NSE ऐसे कहती है, कैसे निकालते हैं। अब आइए फैक्टर, देखिए अब एगो सच्चाई जान लें फैक्टर में, तो आप जानबे करते हैं मंथ कितना होता है, तो बारह होता है, बहुत बढ़िया। तो वीक कितना होता है, तो फिफ्टी टू, फिफ्टी टू नहीं दिखाता है, फिफ्टी टू हाई लो, समझ रहे हैं। तो उसी प्रकार अब डेली, तो टू आप बोलिएगा तीन सौ पैंसठ दिन होता है, सही बात है भैया, तीन सौ पैंसठ दिन होता है, चारों घंटा होता है, छः घंटा होता है कितना। तो इसमें आप टू फिफ्टी टू डेज क्यों लिए, तो हम इसलिए लिए फिफ्टी टू डेज टू फिफ्टी टू डेज हमने इसलिए लिखा कि इसमें इतना दिन ही ट्रेडिंग होता है, ठीक है। तो इस हिसाब से अब हमको क्या करना है, तो चलिए हम ये लिख दिए। अब हमको क्या करना है, इस पर रूट लगा देना है, ठीक है, ऐसे रूट लगा दीजिए। तो बारह का रूट कितना होगा, तो थ्री पॉइंट फाइव, फिर बावन का रूट कितना होगा, सेवन पॉइंट टू, और डेली बेसिस पे आपको रूट ये होगा। क्लियर हो गया, ये हमने रूट लगा के ये निकाल दिया, तो ये हमको याद रखना है, ये फैक्टर निकल गया, बहुत अच्छी बात है। अब हम चलते हैं वॉलेटिलिटी में, ठीक है। तो ये दो चीज़ है, जैसे नहीं होता दो चीज़ निकालिएगा ना तब उसको आपस में गुना भाग करेंगे तो सही हिसाब किताब बैठेगा। अब आप पूछेगा कि सर ये कैसे मंथली रिटर्न, अब मंथली वॉलिडिटी हम कैसे निकालें, ठीक है। फिर मंथली निकाल देते हैं, फिर वीकली निकाल देते हैं, फिर डेली निकाल देते हैं। साल का तो दिया हुआ है ये India vix का उन्नीस पॉइंट समथिंग का, ठीक है, तो उसका भी परसेंटेज हम निकाल लेते हैं। तो चलिए इसमें कुछ नहीं करना है, इसमें मतलब एकदम सिंपल चीज़ है। देखिए क्या करना है इसमें, इसमें आपको सिर्फ भाग देना है, ठीक है। किससे भाग देना है, तो आपको जो है विक्स है, विक्स भागा फैक्टर कर देना है, बस कुछ नहीं करना है इसमें। कुछ मतलब ऐसा महाभारत नहीं है कि जो आप नहीं समझ पाए। विक्स भागा फैक्टर, मतलब विक्स हो गया आपका जो भी है उन्नीस पॉइंट समथिंग जो भी है, और फैक्टर में आपको महीना निकालना है तो थ्री पॉइंट फाइव कर दीजिए, वीक का निकालना है तो सेवन पॉइंट टू कर दीजिए भागा, और डेली निकालना है तो पंद्रह पॉइंट नाइन कर दीजिए, ठीक है। तो आपको ये देखिए ये आ गया India vix, ये लेना है, ठीक है, ये मतलब India vix जो है ये लेना, ये चीज़ लेना है, और इसको सिर्फ भागा दे देना फैक्टर जो हमने रूट करके निकाला है इससे, इससे तो ऑटोमेटिक है क्या आपको वॉलेटिलिटी निकल के सामने आ जाएगा, जो कि यहाँ इस प्रकार है। बाकी मैं क्लिक करता हूँ, देखिए इसमें लिखा हुआ बी थ्री किसका है, तो वहाँ है भागा एच थ्री, तो बी थ्री हो गया आपको India vix, और एच थ्री देखिए आपके सामने है, ये है एच थ्री, ये एच और ये थ्री, थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। तो उसको भागा दिए तो आपका इतना आ गया। उसी तरह वीक का भी सेम है, आप देख सकते हैं कि वीक का भी क्लिक किए तो उसी तरह ये आ गया, ठीक है। तो ये मोटा मोटी आपका निकल के सामने आ गया, अच्छी बात है। अब हम क्या करें, चलिए देखते हैं। अब आपने दो चीज़ सीख लिया, फैक्टर और वॉलिडिटी। फैक्टर आपने निकालना सीख लिया और वॉलिडिटी निकालना सीख लिया, मंथ बेस पे भी, वीक बेस पे, डेली बेस पे भी। अब हम आते हैं यहाँ, चलिए कहाँ आते हैं, तो Nifty हमने साल का तो निकाल लिया था, तो अब Nifty एक महीना में सूरत कितना जाएगा, मतलब कितना ऊपर भाग जाएगा रॉकेट बन के। तो हम अभी Nifty चल रहा है सत्रह हज़ार एक सौ दो, तो NSE कह रहा है कि Nifty जो है ज़्यादा से ज़्यादा अठारह हज़ार पचास भागेगा, ठीक है। तो कैसे आप बोल रहे हैं, तो ये देखिए NSE का फार्मूला, और इसमें कुछ नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है भैया। मैं बार बार कहता हूँ कि आप बस समझिएगा, बिल्कुल सिंपल है, आराम से समझिए। ये वीडियो का ऐसा नहीं है कि एक के बार में नहीं, दो बार में देखिए, तीन बार में देखिए, और इसको कॉपी पेन से राइट कर लीजिए, जिससे क्या है कि जो नए हमारे जो रिटेलर है ना, जिन्हें उतना नहीं मतलब आइडिया है, देखिए आइडिया तो सबको होता है, लेकिन क्या होता है ना कि होता है कि नहीं भी होता है, तो उनके लिए खासकर ये चीज़ ज़रूरी है। और जिनको आता है, जिनको पता है, तो अगर देख लीजिएगा कहीं से मेरा कोई मिस्टेक हो रहा है तो प्लीज़ मेरे को भी गाइड कर दीजिएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपसे हम भी सीख लेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम देखते हैं कि इसमें बी टू क्या है, मतलब ये आ गया एक महीना में कितना निफ्टी जाएगा। तो इसमें आपको मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए जे थ्री जो है ये अमाउंट है, ठीक है, ये अमाउंट है मंथ के हिसाब से, है ना। मैं इसलिए दिखा दिया कि अब हम यहाँ लिखेंगे ना तो आपको समझ में आएगा। अब ये देखिए, इसके लिए हम लिखते हैं किसके लिए, तो इसके लिए कि हाँ भैया तुमको, तुम्हारे लिए हमको लिखना पड़ेगा ना। तो अब इसका अठारह हज़ार आया तो कैसे आया, तो इसमें कुछ नहीं करना है। देखिए निफ्टी रेट प्लस कोस्ट के अंदर निफ्टी रेट, ठीक है, जो निफ्टी करंट रेट चल रहा है, इनटू जो आपका वॉलिडिटी निकला है मंथ का, ठीक है, जो वॉलिडिटी जो है उसका मंथ का जो निकला है वो परसेंटेज, बस इसको आप सॉल्व करिएगा तो ये अमाउंट आ जाएगा। निफ्टी रेट पता चल गया सत्रह हज़ार दो सौ एक रुपया प्लस ये भी सत्रह हज़ार, ये तो पता चल गया। और ये जो वॉलिडिटी है वो आपको कहाँ है, तो अभी हमने निकाला जो फैक्टर के साथ ये वाला, ये वाला, इसका परसेंटेज करके आप निकाल दीजिए, आपको ये चीज़ आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, वॉलिडिटी का परसेंटेज कैसे निकालेंगे गुना करके तो भी बता देते हैं। मान लीजिए ये आपने Nifty rate plus Nifty rate, ठीक है, प्लस इंटू वॉलिडिटी का परसेंटेज, है ना। तो वॉलिडिटी का परसेंटेज का मतलब है कि फाइव पॉइंट फाइव फोर है ना, आप रख लीजिए, चाहे फाइव रख लीजिए, उसके बाद एट फाइव है तो फाइव रख लीजिए, चाहे फोर रख लीजिए, या आप कैलकुलेटर में करिएगा ना, चाहे एक्सेल में, तो ऑटोमेटिक पूरा ही ले लेगा ना। राउंड अप करिएगा भी मत भी करिएगा, आपका मन है, लेकिन हम तो नहीं करते हैं। चलिए हम इसको रख लिए। अब बट इसका भागा हो जाएगा हंड्रेड, तो जब हंड्रेड भागा हो जाएगा तो ये क्या होगा, ये जो भाई साहब है ये घसक के यहाँ आ जाएंगे, ठीक है। तो ये क्या लिखना पड़ेगा हमको, तो इसके जगह पे हमको लिखना पड़ेगा हमें point zero five five five, ठीक है। तो इस तरह से हमको लिखना पड़ेगा और ये इसके आगे जीरो फिर इंटू निफ्टी रेट आ जाएगा, है ना। तो ये परसेंटेज निकालने का मतलब उसमें वॉलिडिटी परसेंटेज तो होता है कि बहुत आदमी को थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाएगा। तो ये चीज़ आप लोग थोड़ा प्रैक्टिस कर लीजिएगा ना, तो आप जब मार्केट चल रहा है ना उस समय भी आप फटाफट फटाफट निकाल के अपना आप कर सकते हो। मान लीजिए आज मार्केट खुला, निफ्टी चल गया सत्रह हज़ार, तुरंत सत्रह हज़ार, अच्छा इसका हम वॉलिडिटी निकाल देते हैं, India vix कितना है, इतना है, तो India vix में फैक्टर माइनस भागा कर देंगे। देखिए एक उदाहरण बताते हैं, मान लीजिए अभी आज निफ्टी खुल गया सत्रह हज़ार तीन सौ पे, ठीक है, बहुत बढ़िया। India vix हो गया मान लीजिए बीस हो गया, और भी अच्छा बात है। तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, सीधा आपको इसमें भागा दे देना है, किसमें, India vix में। देखिएगा कहीं हम जल्दबाजी में कुछ गलत मत बोलते। India vix है ना, इसमें भागा दे देना है कितना, किसको दे देना है, जो आपका फैक्टर है। फैक्टर बोले तो दो सौ बावन डेज का जो हम निकाल रखे हैं उसका जो फैक्टर है वो आपको भागा दे देना है, मतलब ये पंद्रह पॉइंट नाइन है ना। तो, तो ये हो जाएगा आपको बीस हो गया मान लीजिए India vix, और ये भागा दे दीजिए इतना, तो फटाक से जो आएगा वो निकल जाएगा। बस आपको वैलिडिटी पता चल गया, आप तुरंत उसमें अपना फार्मूला में लगा दीजिए कि अच्छा निफ्टी का रेट जो भी हो प्लस निफ्टी का रेट इंटू वैलिडिटी, ठीक है, परसेंटेज तुरंत लगा के आप अपना उसका हाई भी निकाल सकते हो, और लो निकालना है तो यहाँ पर ही खाली माइनस लगा दीजिएगा साइन और सॉल्व कर लीजिए, तो उसका लो भी पता चल जाएगा। तो हाई लो पता चल गया तो आपको बहुत आसान हो जाता है ट्रेड लेना और ट्रेड से बाहर निकलना। ठीक है दोस्तों, उसी तरह ये देखिए वीक का हम निकाले, मंथ का निकल गया। वीक में भी वही जो है आप देख सकते हैं कि इसमें खाली वॉलिडिटी का जो है वो आप वीक वाला डाल दीजिए। ये देखिए वॉलिडिटी का जो है इसका परसेंटेज निकाल दीजिए, आपका वीक का भी निकल जाएगा। और सेम है डे का, ठीक है, वीक का भी हाई लो पता चल जाएगा। और सेम है डे का, ये देखिए डे का भी एकदम है सेम कि जो आपका ये डेली जो है उसको आप डाल दीजिए, ये वाला आप इसको निकाल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ दोस्तों कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा ना तो एक दो बार आप लोग खुद प्रैक्टिस कर लीजिए। देखिए बारिश हो रहा है, बहुत पीछे से बैक साउंड भी आएगा बारिश का, ठीक है, ऐसे बंद तो कर रखे हैं दरवाज़ा लेकिन फिर भी आ ही रहा है, तो कोई बात नहीं। तो अब हम चलते हैं कहाँ, तो ये हमको पता चल गया कि निफ्टी एक दिन में कितना जाएगा, एक वीक, एक मंथ और एक साल। किसने बताया? NSE ने बताया। ये चीज़ मैं बार बार बोल रहा हूँ, NSE ने बताया कि भैया मैं नहीं बता रहा, NSE बता रहा। अब आ गए nifty bees पे। तो अब nifty bees का हम खेला कैसे करेंगे ETF का, तो ये भी बात सही है भाई, क्योंकि ऑप्शन में तो जाएंगे तो गोड़ हाथ जलाने वाला बात है, इतना ऊपर नीचे भागता है, बहुत मुश्किल होता है। ठीक है, उसके लिए हमको बहुत एक चीज़ देखने से नहीं होगा, कई चीज़ देखना पड़ता है। जब कई चीज़ देखते हैं ना तो खिचड़िए बन जाता है, जरूरी नहीं है कि सही हो। तो हर आदमी अपना अपना एक सेटअप बना के रखता है, अपना अपना मार का रेंज बना के रखता है कि मेरा मार का रेंज में आएगा तो हम फायर करेंगे, अदरवाइज भैया हम नहीं फायर करेंगे। क्योंकि भाई अब मान लीजिए कोई राइफल है, चाहे कोई पिस्टल, पिस्टल मारेगा बीस गज, अब आप, आप सौ गज को बोलिएगा मार दीजिए तो पिस्टल का राउंड है ना बर्बाद है, वही बात है। तो हर जो ट्रेडर्स होता है वो अपना मार का रेंज में आने का इंतजार करता है, किसको? शिकार को, तभी वो शिकार करता है, अदरवाइज नहीं करता है। तो हम लोग क्या करें भाई, तो हम लोग तो शिकारी हैं उन्हें है ना, क्या बताएं, तो नॉर्मल आदमी है। तो हम nifty bees में कैसे ट्रेड करेंगे भाई? nifty bees में हम ट्रेड करने के लिए सेम प्रोसीजर अपनाएंगे, क्योंकि ये nifty bees जो है वो Nifty50 को रिप्रेजेंट करता है। ये चीज़ तो आप लोगों को पता है। देखिए वीडियो थोड़ा लंबा हो जाता है ना, सारा चीज़ कवर करना पड़ता है ना। अच्छा एक चीज़ मैं आपको बताया, निफ्टी ETF जो है वो इतना अच्छा है कि देखिए हर चीज़ में कमी रह जाता है। अब जिस तरह ब्रह्मा जी को शायद कोई बताने वाला नहीं होगा कि भैया सोना तो बना दिया, सुगंधवा काहे नहीं डाले। अगर सोना में सुगंध होता तो कितना बढ़िया बात होता। आज चंदन में, सोना में सुगंध नहीं है, आज चंदन में फूल नहीं है, ठीक है, चंदन के वृक्ष में फूल भी नहीं दिए प्रभु। और पता नहीं, और जो ईख है उसमें फलवा काहे नहीं दिए जी, उसमें भी आम जैसा लटकना चाहिए ना, तो नहीं दिए, और विद्वान को धन नहीं दिए। तो ये ब्रह्मा जी को ना शायद किसी ने बताया नहीं कि भैया ये सब भी आप छोड़ दिए, और राजा को चिरंजीवी नहीं बनाए, वो पहले खत्म हो जाता लड़ उड़ के। तो इसका ये मतलब है कि सृष्टिकर्ता से भी कमी हो जाता है। तो उसी प्रकार हमारे जो ETF है इसको बना तो रखे हैं, बहुत अच्छा चीज़ है, लेकिन इसके बारे में लोगों को नहीं जानकारी दी है। ETF अपने आप में बहुत ही अच्छा चीज़ है भाई साहब, मत घुसिएगा ऑप्शन चेन में, पैसे डुबाना है तो कहीं भी डुबाइए, हमें उससे कोई दिक्कत नहीं है। ये, ये एक ऐसा चीज़ है ना, समझिए सोना है लेकिन बिना सुगंध का है, समझ गए ना। चंदन का पेड़ है, शीतल है लेकिन फूल नहीं है। तो ये सब मतलब कई चीज़ है, तो आप देख लीजिएगा। तो ये बहुत अच्छा चीज़ है और ये हम लोग के आंखों के सामने से ओझल करके रखा गया। हर कोई आपको STOCK के बारे में बताएगा, कोई भी आपको ETF में इतना नया नया स्ट्रेटजी बताएगा नहीं, क्योंकि ये बोरिंग सब्जेक्ट है, ठीक है। तो ये चीज़ है। तो लेकिन मैं तो बोला ही हूँ कि कुछ ना नया नया बताऊँगा, कोशिश करूँगा। चलिए अब हम आते हैं ETF का। तो ETF में क्या है ना, आपको दिखा भी देते हैं कि अभी ETF में Nifty 20 का क्या रेट है। आपको पता ही है कि Nifty 50 को रिप्रेजेंट करता है, तो जैसे रिप्रेजेंट करता है तो मान लीजिए निफ्टी, देखिए थोड़ा रफ लिखेंगे है ना, तो आप लोग थोड़ा समझ जाइएगा जल्दी है, बहुत लंबा वीडियो हो जाता है। ये देखिए Nifty 50 हो गया, अब भागा कर दिए Nifty 20, तो जो आएगा ना वो आएगा क्या 92.23, 100% नहीं आएगा, क्या आएगा 92.23। ये Nifty 50 हो गया और ये Nifty 20 हो गया, ठीक है। अब भागा दे दीजिए, यही आएगा। तो चलिए हम इसी को फिर हम आधार मानते हैं, है ना। अब हम आते हैं कहाँ, तो ईयरली वाला पे। तो ईयरली वाला में आज जो है हम देखेंगे कि जो ईयरली वाला में ना, मान लीजिए ये देखिए हम जो बना रखे हैं उसी में हम कर देते हैं कि Nifty 50 बीस हज़ार जाएगा, बीस हज़ार पाँच सौ इकतालीस। अच्छा, तो इसी में हम इसको भागा दे देंगे किससे, तो नाइन्टी टू पॉइंट जो है टू थ्री जो भी है उससे हम भागा दे देंगे, ठीक है। ये जो है ना भागा दे देंगे, तो जब भागा देंगे तो क्या निकल के आएगा, ये आएगा हाई। उसी प्रकार जो हम लो निकाले हैं तो लो में भी भागा देंगे तो ये आ जाएगा। बात क्लियर हो रहा है। उसी प्रकार हम फिर मंथ का भी निकाल लेंगे, लो और हाई, हाई और लो, और फिर वीक का भी हाई और लो निकाल लेंगे। और सबसे बढ़िया बात, हम डेली बेसिस पे भी निकाल सकते हैं, ठीक है। डेली बेसिस पे भी आप निकाल के ट्रेड कर सकते हो और प्रॉफिट कमा सकते हो। देखिए आशा करता हूँ कि मैं आप लोगों को समझाने में थोड़ा बहुत भी सक्सेस हुआ हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है। अब एक वीडियो में सर नहीं कवर कर पाऊँगा इतना, जितना होता है उतना कवर कर, करते हैं। बाकी अगला वीडियो जो मैं लाऊंगा देखता हूँ और भी इसमें कुछ अच्छा चीज़ आपको ला के बताऊँ। तो आशा करता हूँ कि आप लोग वीडियो को समझ गए होंगे। नहीं समझ रहे होंगे ना, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार देखिए। अरे कौन हम पैसा ले रहे हैं आपसे, लेकिन इसको देख के समझ लीजिए कि भैया स्विंग ट्रेड हम कैसे करें इसमें। हम ठीक है चार्ट चूट हम सब मानते हैं एकदम टू, हम किसी चीज़ को मना नहीं करना है, क्योंकि SHARE MARKET में क्या होता है ना, अगर हम एक चीज़ को खूंटा पकड़ के बैठ गए ना खुटुआ, तो ससुरा हम फंस के रह जाएंगे। तो हमको खूंटा नहीं पकड़ना है, हमको खूंटा के नीचे क्या करना है, अपने आदर्श के नीचे क्या करना है, एगो चक्का लगा देना है, ल चक्का, तो ये घूमते रहेगा, ठीक है। हम अपना आदर्श में मॉडिफिकेशन करते रहेंगे, हम अपना चेंज करते रहेंगे, ठीक है। हम खूंटा गाड़ के नहीं करेंगे कि खूंटा लगी तो ये लगी ना, मतलब वो सिस्टम भी नहीं रखना है कि हम जो कहें वही सही है, नहीं, इसमें चेंज होते रहेगा। हमेशा इसमें लचीलापन रखना है कि हम अपने जो स्ट्रेटजी है उसको बिल्ड करते रहें, चेंज करते रहें एकदम। तो क्या है कि एक दिन ऐसा आएगा कि जो बड़े बड़े इन्वेस्टर है ना, वो भी सोचेंगे कि नहीं यार, आप रिटेलर जो हैं धीरे धीरे मजबूत हो रहे हैं और स्ट्रांग हो रहे हैं, हम पेटीएम जैसा आईपीओ ला के नहीं फंसाएं। और दूसरा चीज़ को बात बता देते हैं, शायद मेरे को आप वीडियो में बाद में उल्टा सीधा जो बोलिए बोलिए, हम नहीं आप लोगों को कुछ बोलेंगे, लेकिन देखिए मेरा जो विचार है वो हम बोल देते हैं। अभी किसका आया सबसे बड़ा, पेटीएम, ठीक है, जो भी है पेटीएम का आया, आपके सामने क्या स्थिति हुआ, ठीक है। अभी सबसे बड़ा एक हल्ला चल रहा है एलआईसी का आईपीओ, बहुत हल्ला चल रहा है। अरे भैया एकदम मत बोलिए, दिन रात देख लीजिए यूट्यूब में खोलिए एकदम पचासों वीडियो धड़ाक से सामने आ जाएगा कि एलआईसी का वीडियो। तो भैया मेरे से पूछिएगा ना, देखिए जो मेरे जो साथी भाई जो भी हैं, ऐसा नहीं है कि वो मेरा ही वीडियो देखते हैं, और भी कहीं देखते हैं और दस जगह देखते हैं, और देखना भी चाहिए, ज्ञान मिल रहा है बटोर लीजिए, जिसका अच्छा लगा रखिए, अदरवाइज जाने दीजिए। एलआईसी में ना तनी रुक जाइए, समझे, बस इतने कहेंगे, इतना अकबका के ना मत लगा दीजिए। अरे भैया कुछ नहीं तो चौदह हज़ार रुपया तो लगेगा, वेट कर लीजिए। टाटा पावर के लिए भी हम बोले थे ना कि फंसाया जा रहा है, देखें ना क्या स्थिति हुआ है। तो क्या है ना, जिसका ज़्यादा बवंडर हो जाता है ना, इस तरह से एकदम बवंडर हो जाता है ना, उसमें जाने नहीं रहता, फुसफुसिया रहता है, समझे। देखे होंगे दीपावली में बड़का बड़का बम लाया लेकिन फुस हो गया। वही चीज़ कह रहे हैं, थोड़ा सा ठीक है, अच्छा देगा तो ले लेंगे, क्या दिक्कत है। अरे नहीं हम रैली में कमा पाए, नहीं कमा पाएंगे, छोड़ देंगे हम, हम अपना जहाँ कमा रहे हैं ETF में कमाएंगे, हमें STOCK जो आ रहा है, लिस्ट हो रहा है एलआईसी, छोड़ देंगे। तो मेरा भाई आप लोगों से नम्र निवेदन है, बाकी आप अपना खुद एडवाइज़र हो, खुद अच्छा से अपना करते हो, मैं तो इसमें नहीं घुसूंगा। इसके लिए चाहे आप लोग जो बोलिए मेरे को कि सर बहुत बड़ा है ये है, हम सब एक्सेप्ट करते हैं। पहले हम वीडियो में बोल दिए भैया कि हम सब एक्सेप्ट कर लिए, लेकिन मैं इस आईपीओ में पैसा नहीं लगाऊंगा। मोटा आदमी है ना, मोटा दिमाग है, इसीलिए बोल रहे हैं। तो आशा करता हूँ कि चलिए लास्ट में आप लोगों को एलआईसी के बारे में बता दिए, बाकी आप लोग अपने तरफ से देख लीजिएगा कि ETF के रिगार्डिंग ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल लगा। Nifty कितना ऊपर जाएगा, कितना नीचे जाएगा, आपका Nifty 20 कितना ऊपर जाएगा, कितना नीचे जाएगा, ये समझ में आया होगा। और कोई अगर क्वायरी है तो प्लीज़ कमेंट्स करिएगा। वीडियो पसंद आया ना तो लाइक और उसमें कमेंट जरूर करिएगा, जिससे क्या है ना थोड़ा सा अच्छा लगता है कि हाँ भाई हम ऐसी नहीं बकवास किए जा रहे हैं, लोगों को अच्छा भी लग रहा है, अच्छा समझ में भी आ रहा है, कुछ वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे पा रहा हूँ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।